StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का study iq में। मैं हूं आपका दोस्त राहुल सायगांवकर। दोस्तों, आज हमारी चर्चा एक बहुत ही दिलचस्प विषय पे होने वाली है, which is connected to sports. मैं कहूंगा to the sport of football और soccer, whatever you want to call. पूरे विश्व में फुटबॉल फीवर फैला हुआ है। I am quite sure कि आप सभी लोग इस चीज का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं, the grand finale of FIFA World Cup 2022, Argentina versus France, Messi versus Kylian Mbappe, Di Maria versus Olivier Giroud, Alvarez versus Antoine Griezmann. अलग अलग राइवलरीज ड्रॉ हो चुकी हैं। अर्जेंटीना और फ्रांस के मैच का सभी वेट कर रहे हैं। इनफैक्ट इस मैच का रिजल्ट आने वाले कुछ घंटों में आपको जरूर मिल जाएगा, आपको पता चलेगा who will be the world champion, इधर अर्जेंटीना और फ्रांस। लेकिन आज हमारी डिस्कशन इन देशों के बारे में नहीं होने वाली। ऑफ कोर्स फुटबॉल के बारे में तो होने वाली है, लेकिन फुटबॉल एंड इंडिया इसके बारे में हमारी डिस्कशन होने वाली है और हम लोग एक सवाल उठाने वाले हैं। देखिए, फुटबॉल सीजन चल रहा है तो फुटबॉल से जुड़ा हुआ एक सवाल उठाना जरूर बनता है। Will India qualify for the next FIFA World Cup? यही हमारा डिस्कशन का मुद्दा है। Will India qualify for FIFA 2026? In fact ये डिस्कशन मैं कहूंगा कई सालों से चल रहा है, कई दशकों से चल रहा है, जब से मुझे याद है। जैसे अगर हम लोग फुटबॉल वर्ल्ड कप की याद करें, I vividly remember 2002, right, 2002 से मुझे याद है, 2002 का वर्ल्ड कप फिनाले हुआ था ब्राजील और जर्मनी का, राइट। उस समय पे I think 2-0 score line थी, दोनों गोल रोनाल्डो ने स्कोर किए थे। और उस समय की जो ब्राजील की टीम थी ना, उसकी टीम के जो मेंबर्स थे उनके नाम सुन के मुझे लगता है कि ऑपोजिशन को बहुत डर लग जाता, right. Ronaldo, there was Rivaldo, there was Roberto Carlos, there was Cafu, Cafu was the captain, Ronaldinho, right, very meteoric player, mercurial player, Ronaldinho, right. तो तब से हम लोग यही सवाल उठाते हैं, ऑलमोस्ट 20 साल, 20 साल से भी ज्यादा हो चुके हैं अभी, यही सवाल अभी भी चल रहा है। In fact on a lighter note थोड़ा सा डिविएट करते हैं, जैसे इस पर्टिकुलर मैच में अगर आप मुझसे पूछेंगे कौन जीतेगा, तो मैं कहूंगा थोड़ा सा सुपरस्टिशियस बिलीफ से मुझे लगता है कि अर्जेंटीना जीतेगा। ये क्यों? क्योंकि जो सबसे क्लोजली वर्ल्ड कप मैंने फॉलो किया था वो था 2010 का। अगर आप मुझसे पूछोगे पर्सनली, सर क्या आप एक पैशनेट फुटबॉल फैन हैं, मैं कहूंगा अल्ट्रा पैशनेट फैन तो नहीं, but in general I am a sports enthusiast. But cricket और फुटबॉल में अगर आप मुझसे पूछोगे थोड़ा सा मैं क्रिकेट की तरफ स्वे हो जाऊंगा। लेकिन 2010 का जो वर्ल्ड कप था वो काफी इंटरेस्टिंग वर्ल्ड कप था। मुझे याद है हम लोग ऑफिस में थे और अलग-अलग लोगों ने अपनी अपनी टीम बना ली थी। एक छोटी सी बेट लगी थी, ऑफिस पार्टी होगी, स्पॉन्सर करेगा। तो मेरे मैनेजर ने एक टीम ले ली, मेरे कलीग्स ने कुछ टीम ले ली, किसी ने ब्राजील ले लिया, किसी ने अर्जेंटीना ले लिया, किसी ने जर्मनी ले लिया, तो मैंने स्पेन लिया था। अब 2010 में you do know Spain का जो गेम होता है, मुझे लगता है Spanish football is basically test cricket, test cricket of football, right. वो टेस्ट की तरह खेलते हैं। टिकी टाका गेम था उस समय पे। स्पेन के कोच थे Vicente del Bosque was the coach, और उनका टिकी टाका स्ट्रेटजी हुआ करता। टिकी टाका मतलब कि भाई 600-700 पास हो जाएंगे, ऑपोजिशन को फ्रस्ट्रेट कर देंगे और गोल कर देंगे, है ना। तो उस समय पर याद है 2010 में स्पेन ने भी पहला मैच हारा था, right. Spain lost 1-0 to Switzerland, और उसके बाद सभी मेरे कलीग्स ने बोला था कि भाई तू तैयार हो जा, but eventually Spain went on to win the world cup. मुझे लगता है कि वो ऐसा वर्ल्ड कप था जहां पे स्पेन ने बहुत ही कम गोल मारे थे, 7 गोल मारे थे पूरे वर्ल्ड कप में, और उन्होंने वर्ल्ड कप जीता था। फिनाले भी स्पेन नेदरलैंड का था, Arjen Robben versus I would say Xavi, Spanish team known for tiki taka, they eventually won. तो अर्जेंटीना के साथ भी कुछ यही हुआ, इजंट इट? पहला मैच उन्होंने हारा, सऊदी के साथ हारा, राइट। सबने सबने ऑलमोस्ट राइट ऑफ कर दिया था, but eventually they have reached the finale. So मुझे लगता है कि 2010 का शायद हिस्ट्री थोड़ा सा रिपीट हो सकता है। अगेन डिविएट कर गए हम लोग थोड़ा सा डिस्कशन से, वो मैं ऐसे ही थोड़ा सा कुछ पर्सनल चीजें बता रहा था, बट अगेन हमारी डिस्कशन होने वाली है will India qualify for FIFA 2026, ये हमारे डिस्कशन का मुद्दा रहेगा। अब आपके दिमाग में सवाल भी आएगा, सर ये आप ये जो डिस्कशन कर रहे हो, how is it going to help me for my preparation? से UPSC सिविल सर्विसेज की preparation कर रहा हूं तो इस डेटा को मैं कैसे इस्तेमाल कर सकूंगा, ठीक है। देखिए अब मैं इसी को आपके लिए एक एसे का टॉपिक बना दूंगा। समझ लीजिए मैंने एक एसे का टॉपिक आपके लिए बना दिया, India, right, say winner, India is the winner of say FIFA 2034 world cup. अभी फ्यूचरिस्टिक बात है तो इसके ऊपर एक ऐसे लिख दीजिएगा, राइट। तो यहाँ पे हम लोग बात करेंगे कि क्या इंडिया के जीतने के चांसेस क्या है, इंडिया की स्थिति क्या है, और हम लोग सबसे पहले ये सवाल क्यों उठा रहे हैं, क्योंकि फीफा के रूल्स में कुछ बदलाव आए हैं। आपने देखा होगा कि इस साल की जो वर्ल्ड कप में 32 टीमें थी, 32 टीमों से 16 आई राउंड ऑफ 16, 16 से 8 आई क्वार्टर फाइनल, सेमीफाइनल में 4 आए, फिनाले में 2 आए। लेकिन आने वाले वर्ल्ड कप में 2026 में कुछ बदलाव होने वाला है, इसीलिए हम लोग डिस्कशन कर रहे हैं कि इंडिया की चांसेस क्या होंगी ऑफ क्वालिफाइंग। और इस डिस्कशन में ऑफकोर्स एग्जाम के दृष्टिकोण से आपको पता चलेगा कि हमारे देश में फुटबॉल से जुड़े हुए क्या इश्यूज है, कि इसके ऊपर एक मेंस बेस्ड सवाल भी बन सकता है, या फिर इंटरव्यू के लिए भी आपको पूछा जा सकता है कि भाई इंडिया में फुटबॉल इतना ज़्यादा पॉपुलर क्यों नहीं है, इस तरह के सवाल। So you can you can get multiple type of questions, essay type, mains, interview के लिए। तो ध्यान दीजिएगा इस पर्टिकुलर डिस्कशन में जहां पे हम लोग जवाब देने की कोशिश करेंगे, will India qualify for FIFA 2026। चलिए शुरू करते हैं डिस्कशन की। सबसे पहले फीफा के बारे में बात करते हैं, राइट। फीफा क्या है आप जानते हैं, FIFA is federation international for the football association. ये it stands for this, basically FIFA is the international governing body for football. ये आपको ध्यान रखना है एमसीक्यू के पर्सपेक्टिव से, फुटबॉल के लिए भी, बीच फुटबॉल के लिए भी और फुटसाल के लिए। फुटसाल जो छोटे ग्राउंड में खेला जाता है, फुटसाल टूर्नामेंट इंडिया में भी हुआ था, राइट। 1904 में इसकी स्थापना हुई थी, इसका हेडक्वार्टर्स आता है ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में, ये आपको ध्यान रखना है। तो पूरे विश्व में जो फुटबॉल गवर्निंग बॉडी है वो है FIFA. FIFA conducts the FIFA world cup and the other confederation cups are also govern under this. जैसे हमारा एशियन फेडरेशन, जो एशियन फुटबॉल कॉन्फेडरेशन है वो भी फीफा के अंडर ही आता है। और इस डिस्कशन में मैं थोड़ा सा क्षमा चाहूंगा आप सभी से, क्यों? क्योंकि यहाँ पे मैं मेंस फुटबॉल के दृष्टिकोण से बात करने वाला हूं। यहाँ पे फोटो भी मेंस फुटबॉल टीम की डाली हुई है, लेकिन रिमेंबर वुमेन फुटबॉल भी है, बहुत ही प्रोमिनेंट है, और आयरॉनिकली हमारी जो मेंस फुटबॉल टीम है उसका रैंक बहुत नीचे है और women football team is actually better. Women football team का रैंक होगा 61 के आसपास, राइट। मेंस फुटबॉल टीम 100 के ऊपर है, right. But still I am discussing from the men's football perspective, will men's football team qualify for FIFA 2026? ठीक है, तो फीफा के बारे में पता चल गया। अब बात करते हैं कि why are we discussing this at all. Of course football fever तो चल ही रहा है, बट बदलाव आने वाला है अगले वर्ल्ड कप में। 2022 तो अभी खत्म होने आ गया, it will be इधर अर्जेंटीना और फ्रांस, लेकिन 2026 का जो वर्ल्ड कप है, 2026 के वर्ल्ड कप में देयर वुड बी 48 टीम्स, 48 टीमें लड़ेंगी अगले बार की वर्ल्ड कप के लिए। तो इंडिया के चांसेस बढ़ेंगे क्या, राइट? ये जरूर सवाल बनता है। यही हमारे डिस्कशन का मुद्दा भी है कि टीम्स बढ़ रही है तो शायद हमारा चांस बन सकता है। देखिए, अगर हम लोग इतिहास देखें फीफा का और फीफा वर्ल्ड कप्स का, तो धीरे-धीरे टीमों का जो एडिशन है या फिर टीम विच पार्टिसिपेट वो इंक्रीज हो रहा है। ऑफकोर्स इस बार का तो फुटबॉल जो वर्ल्ड कप था काफी इंटरेस्टिंग था, बड़े-बड़े अपसेट हुए, जैसे जर्मनी बाहर निकल गया, I think Morocco beat Germany, Germany बाहर निकली, बड़ी-बड़ी टीमें बाहर निकली, बड़े-बड़े अपसेट्स भी हुए, जैसे अर्जेंटीना का भी अपसेट ही तो था, Argentina was Saudi was an upset only. तो football has become very very interesting और फुटबॉल के अंदर पार्टिसिपेंट्स और भी बढ़ाने वाले हैं फीफा। 1930 में अगर हम लोग fifa world cup देखते तो केवल 13 टीमें थी। 1930 से लेकर 1950 तक 13 ही टीमें कॉन्टेस्ट करती थी, पार्टिसिपेट करती थी, क्वालिफाई करती। 1950 में वो बढ़ के 16 हो गई, धीरे धीरे नंबर बढ़ रहा है। 1982 में 24 टीम्स और 1998 में 32 टीमें आई पहली बार, राइट। 32 टीम फॉर्मेट बना वर्ल्ड कप का, और 2026 में this is going to further increase to 48, right, 48 टीमें बनने वाली है। तो आज हमारे डिस्कशन का मुद्दा यही है कि जब 48 टीमें बन रही है तो क्या ये नया फॉर्मेट इंडिया को मदद करेगा, और अगर मदद करेगा क्या इंडिया अगले वर्ल्ड कप के लिए क्वालिफाई करेगा? अब देखिए, will this format help India? मैं कहूंगा मोर और लेस यस, राइट। लेकिन will India qualify for FIFA world cup? I would put a big question mark, I would say maybe not. अब आपको लगेगा सर इतना नकारात्मक आपका रवैया क्यों है, ये डिस्कशन के दौरान आपको पता चलेगा, ठीक है। अब चलिए बात करते हैं क्वालिफिकेशन की। आप जानते हैं कि फुटबॉल क्रिकेट की तरह नहीं है। देखिए क्रिकेट में कैसे होता है कि इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल की रैंकिंग होती है, उस रैंकिंग के हिसाब से जो टॉप रैंक की कंट्रीज होती है वो क्वालिफाई कर जाती है automatically to the world cup, ठीक है। बाकी जो निचले रैंक वाली टीम है वो क्वालिफाइंग खेलती है, लेकिन फुटबॉल में ऐसा नहीं है। फुटबॉल में हर एक टीम को क्वालिफाई करके आना होता है, अपने अपने रीजन्स के क्वालिफायर्स खेलते हैं। पूरे विश्व को इन्होंने डिवाइड किया है, फीफा ने डिवाइड किया है अलग अलग रीजन में। जैसे कि अब कॉन्काकाफ है of the Americas, northern Americas का कॉन्काकाफ होता है, सदर्न अमेरिका में कॉनमेबॉल है, फुल फॉर्म है उसके अलग अलग फुल फॉर्म से। जैसे यूएफा है, यूरोपियन फुटबॉल एसोसिएशन है, आप जानते हैं, अफ्रीका का खुद का कैफ है, हमारा एशिया का एएफसी है एशियन फुटबॉल कॉन्फेडरेशन और ओशियाना का भी है। तो इस तरह कुछ डिवीजन की गई है और अलग अलग रीजन्स को अलग अलग टीम्स वहां से क्वालिफाई करेंगी। सबसे ज्यादा टीमें क्वालिफाई करती हैं ऑफकोर्स यूरोप से 16 टीमें हैं, तो यूरोपियन दबदबा फीफा में भी चलता है, ये आपको ध्यान रखना है। तो सबसे ज्यादा 16 आएंगे, I am talking about 2026। अब यहां पे हमारा हमारा नजर होना चाहिए एएफसी के ऊपर, क्योंकि हम लोग एशियन फुटबॉल कॉन्फेडरेशन के भाग है। अब एशियन फुटबॉल कॉन्फेडरेशन में अप्रोक्सीमेटली 47 कंट्रीज पार्टिसिपेट करती हैं, 47 कंट्रीज। अब 47 में से इस बार हमारा नंबर बढ़ेगा 8 टू 9। अब पहले अगर हम लोग बात करें इस साल इस साल क्वालिफिकेशन 6 टीमों ने किया होगा, तो इन जनरल एशिया से 5 से 6 टीमें निकलती थी, या फिर मैं कहूंगा 4 से 5 ही आप लिखो, 4 से 6 टीमों के आसपास। अभी वो नंबर बढ़ जाएगा, यानी कि स्लॉट्स बढ़ेंगे, 3 से 4 स्लॉटें बढ़ जाएंगे जहां पे और टीमें एशिया से आ सकती है। अब एशिया ही नहीं, दूसरी जगह पे जैसे अफ्रीका से भी टीम ज्यादा हो, हो जाएंगी, साउथ अमेरिका हो, नॉर्थ अमेरिका, सभी जगह से थोड़ी थोड़ी ज्यादा होंगी। क्यों? क्योंकि जैसे कि मैंने आपको नंबर बताया बत्तीस से बत्तीस से 48 हो रहा है, तो 16 नई स्पॉट्स बन रही है, तो 16 नई टीम एंटर करेगी, तो 16 जगह एंट्रेंस की चांस जरूर रहेगी। ठीक है, अब यानी कि हमें एएफसी के अंदर अपना रैंक बढ़ाना पड़ेगा, या फिर एएफसी के जो क्वालिफिकेशन होंगे वहां पे हमें क्वालिफाई करना पड़ेगा, उसके बाद हम लोग एंटर कर सकते हैं वर्ल्ड कप 2026। क्लियर? ये क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया है। इनफैक्ट अगर आप फीफा की वेबसाइट पे जाओगे तो आपको यूएफा के, कॉनमेबॉल के, कॉन्काकैफ के जो क्वालिफिकेशन सिनारियो से जो ग्रुप है वो भी मिल जाएंगे, अलग अलग ग्रुप में बांटा जाता है। एएफसी का भी शेड्यूल वगैरह निकलना है तो हम लोग बात करते हैं। ठीक है, अब सवाल था क्या इंडिया क्वालिफाई? सिंपल मैथमेटिक्स मुझे बताता है कि भैया पहले 32 टीमें थी, अभी 32 से 48 हो रहा है, इसका मतलब क्या है, इंडिया का चांस बढ़ सकता है। अब यहां पे आपको यह ध्यान देना है, इंडिया का चांस तो बढ़ेगा ही बढ़ेगा, लेकिन इंडिया के साथ साथ जो दूसरी टीमें हैं उनका भी चांस बढ़ेगा, राइट। एवरी एस्पायरिंग टीम उनका चांस बढ़ा हुआ रहेगा ऑफ कोर्स। लेकिन अगर हम लोग इंडिया के बारे में बात करें, कैन इंडिया क्वालिफाई? मैंने आपको बताया मे बी थोड़ा सा नकारात्मक ही मेरा रवैया था, रवैया रहेगा भी। ये क्यों? क्योंकि अभी फिलहाल इंडिया की रैंकिंग कितनी है? इंडिया की रैंकिंग है 106, ये फीफा की रैंकिंग है। इनफैक्ट चलिए फीफा ऑल रैंकिंग मैंने आपको बताई, let's go to FIFA website only directly. FIFA की वेबसाइट पे चलते हैं। ये है फीफा का वेबसाइट अभी फिलहाल का जो करंट रैंकिंग क्या है इसके ऊपर ध्यान देते हैं। This is the FIFA ranking. देखिए ये मेंस रैंकिंग, मेंस फुटबॉल की रैंकिंग ऑल कंट्रीज में ब्राजील नंबर 1 पे है, इंडिया का 106 नंबर आपको मैंने बताया। लेकिन हमारे लिए जरूरी हो जाता है for the AFC, right, the Asian football confederation में एशिया में सबसे टॉप रैंक ईरान है। वर्ल्ड में उनका रैंक 20 है, लेकिन एशिया में वो टॉप है, ईरान है। उसके नीचे जापान आता है, Korean Republic, Australia, Qatar, Saudi Arab, Iraq, UAE, Oman, Uzbekistan, China, Jordan, Bahrain, Syria, Palestine, Kyrgyzstan, India कहां यार, Kyrgyzstan, Vietnam, Lebanon, ultimately India 106। यानी कि जो एशिया के अंदर भी हमारी जो रैंकिंग है, हमारे ऊपर आप देख सकते हो कितनी कंट्रीज है, if I am not wrong 18 countries है हमारे ऊपर भी, 18 countries, 18 countries above India, right? There are 18 countries above India. That is why I told कि क्वालिफिकेशन थोड़ा सा टफ रहेगा, राइट, एशिया। अब देखिए हम लोग एएफसी में, एशियन फेडरेशन में 19 नंबर पे आते हैं, हमारे ऊपर 18 कंट्रीज है। क्वालिफाइंग स्पॉट कितनी है? क्वालिफाइंग स्पॉट है अप्रोक्सीमेटली 8, 8 टू 9 स्पॉट्स, राइट। अब इंडिया ने अभी तक अपने फुटबॉल की हिस्ट्री में हाईएस्ट रैंक जो अचीव किया है वो है 94 रैंक, यानी कि 106 में से हम लोग हटा भी दे तो 19 से हम लोग अप्रोक्सीमेटली 10वें नंबर तक पहुंच सकते हैं, यानी कि एशिया में टॉप 10 में हम लोग जा सकते हैं अगर बेस्ट परफॉर्मेंस हमारी अब तक की जो रही 94 था। अब ये 94 जो रैंक था ये काफी पुरानी बात है, ऑलमोस्ट 20 साल पुरानी बात है, 20-25 years, I think 94 rank in 94, ये आप ध्यान रख सकते हो। लेकिन मुझे याद है पिछले कुछ सालों पहले भी, जैसे 2016-17 में इंडिया 100 के अंदर ब्रेक इन किया था और इंडिया ने काफी अच्छी परफॉर्मेंस दी थी। आई थिंक इंडिया 2017 में भी if I am not wrong 96 तक हम लोग जरूर पहुंचे, राइट, 96 तक हम लोग जरूर पहुंचे, ये जरूर है। लेकिन इसके लिए फिर से परफॉर्मेंस हमारी बेटर होनी चाहिए। लेकिन हमारे ऊपर भी जो टीमें हैं, जैसे कि इराक है, ओमान है, उज्बेकिस्तान है, चाइना, आपने देखा लंबी लिस्ट है। अब अगर हम लोग बात करें इनके साथ हमारी परफॉर्मेंस कैसी रही, हमारे जो ऊपर वाली टीमें हैं, पिछले 3 सालों में हमारी सबसे बेस्ट परफॉर्मेंस इन टीम्स के साथ रही है कि हम लोगों ने ड्रॉ किया है, केवल इन लोगों के साथ जीते नहीं है। अगर 2018 से बात करें, टॉप की 18 टीमों के साथ हमारी सबसे बेस्ट परफॉर्मेंस रही है, we have drawn the match with Oman 2018, 2021 में, सीरिया के साथ हम लोगों ने ड्रॉ किया 2019 में, और चाइना के साथ भी 0-0 से गेम ड्रॉ रहा 2018 के बाद। तो पिछले 3-4 सालों में हम लोग हमारे हमसे जो रैंक ऊपर वाली कंट्रीज है उन्हें हम लोग बीट नहीं कर पाए हैं। अब इस पूरे डिस्कशन से एक ही एक सवाल निकलता है कि क्वालिफाई करेंगे नहीं, अच्छा खेलेंगे तो करेंगे, लेकिन क्वालिफाई करने वाली जो टीम्स होती है, देखिए इंटरनेशनली भी कतार 2022 में कितनी सारी टीम्स ने मिस आउट कर दिया। सबसे प्रोमिनेंट जो मिस आउट हो गई थी वो थी इटली। इटली चैंपियन है रही है, कम से कम 3 से 4 बार फुटबॉल वर्ल्ड कप जीते हुए लोग, लेकिन उन्होंने क्वालिफाई नहीं किया। साउथ अमेरिका से कोलंबिया, चिली ने क्वालिफाई नहीं किया। स्वीडन, स्वीडन भी आई थिंक स्वीडन भी फाइनलिस्ट भी रहा है, स्वीडन विनर भी रहा है पहले भी हिस्टोरिकली। स्वीडन बहुत अच्छी टीम है, वो भी नहीं क्वालिफाई की है। नाइजीरिया हो गई या फिर इजिप्ट, अल्जीरिया, अफ्रीका से इन लोगों ने भी क्वालिफाई नहीं किया। और हमारी तरफ से जो टॉप लेवल की हमारे एएफसी में आते हैं जिन्होंने क्वालिफाई किया था इस बार, ऑस्ट्रेलिया ने क्वालिफाई किया था, आपने देखा होगा ऑस्ट्रेलिया के मैच, सऊदी ने क्वालिफाई किया, जापान ने, जापान ने भी बहुत ही बढ़िया खेला था इस बार फुटबॉल, साउथ कोरिया, ईरान और कतर। अब कतर तो होस्ट थे इसीलिए, राइट। कितनी टीमें हुई? टोटली 6 टीमें थी, यानी कि 5 टीमें प्लस 1 होस्ट, ठीक है, क्वालिफिकेशन सिनारियो।
तो इस बार हमारे पास ऑप्शन जरूर है, एट टू नाइन टीम्स जाएंगी, तो इसमें क्या इंडिया जाएगा? आपने देखा इंडिया की रैंकिंग, तो कैसे जा सकते हैं? ऑफ कोर्स कैसे जा सकते हैं भाई, हमारे पास बिल्कुल चांस है। अगर हम लोग अच्छा खेलेंगे 2023 में, I think if I am not wrong October 2023 से क्वालिफायर शुरू हो जाएंगे वर्ल्ड कप के। अगर हम लोग अच्छा खेलेंगे तो बिल्कुल पहुंच पाएंगे, और हमारे अच्छे खेल के प्रदर्शन की वजह से हम लोग एएफसी एशियन कप में भी क्वालिफाई कर चुके हैं। ऑल्दो थोड़ा सा लक जरूर मिला, क्योंकि हम लोग अपनी तरफ से तो हम लोग खेल चुके थे, लेकिन दूसरी टीमों के रिजल्ट के ऊपर भी हम लोग थोड़ा सा निर्भर रहना पड़ा। आप देख सकते हो यहाँ पे India qualified for Asia Cup after Palestine thrash Philippines by 4-0। Palestine जीत गई फिलीपींस के साथ, इसलिए हम लोग एंटर हुए। बट मुझे लगता है थोड़ा सा लक बहुत जरूरी होता है किसी भी स्पोर्ट में। बट इंडिया अगर अच्छा खेलेगी तो जरूर पहुंच सकती है, लेकिन फिर भी why this answer would be maybe कि हम लोग क्वालिफाई करेंगे नहीं करेंगे। क्यों? क्योंकि फुटबॉल की हालत अगर हम लोग देखें हमारे देश में वो काफी खराब है। हमारे देश में फुटबॉल के साथ बहुत ज्यादा इश्यूज चलते हैं। सबसे पहला इशू और सबसे कॉमन सेंस वाला इशू, इनफैक्ट अगर आपको इश्यूज गिनने हैं तो बस थोड़ा सा सोचिएगा what are the problems. I am quite sure कि you also know the problems. सबसे पहली प्रॉब्लम है हमारा क्रिकेट से बहुत बड़ा चैलेंज है, पूरा देश क्रिकेट प्रेमी है तो फुटबॉल के ऊपर उतना फोकस नहीं, यानी कि cricket challenge leads to problem of football culture, यानी कि क्रिकेट के ऊपर इतना ज्यादा फोकस है, क्रिकेट की वजह से ना सिर्फ फुटबॉल दूसरे स्पोर्ट्स भी ज्यादा से ज्यादा नेग्लेक्ट होते हुए आते हैं। ठीक है, पहला challenge, there is no football culture in India और there is very low football culture. There there are some state, जैसे मैं कह सकता हूँ केरला हो गया, वेस्ट बंगाल हो गया, जहां पे गोवा हो गया, फुटबॉल का काफी ज्यादा कल्चर है, बट बारिंग दैट बहुत कम आपको फुटबॉल की तरफ एक प्रेरणा मिलेगी। इसके अलावा गवर्नेंस इशू से आपको याद होगा कुछ महीने पहले हम लोगों ने चर्चा की थी कि AIFF All India Football Federation को बैन कर दिया था फीफा ने। Do you remember that? यानी कि गवर्नेंस इश्यूज बहुत चल, चलते हैं इंडिया में, प्रॉपर गवर्नेंस नहीं है फुटबॉल की, प्रॉपर रेगुलेशन नहीं हो रही। इसके अलावा इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत मिसिंग है। इसका जवाब तो आपको डायरेक्टली मिल जाएगा यार, जिस तरह के हमारे देश में क्रिकेट के स्टेडियम्स है, क्या उस तरह के हमारे पास फुटबॉल के स्टेडियम्स है? जिस तरह की कोचिंग, जिस तरह की प्रोत्साहन मिलता है क्रिकेट के लिए, उस तरह की कोचिंग, उस तरह की फैसिलिटीज, उस तरह की infrastructure do you have for football? Of course not. ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम। इसके अलावा इंडिया में जो क्लब स्ट्रक्चर है वो काफी अंडर डेवलप्ड है, under developed unprofessional club culture है। अगर आप दूसरे देशों को कंपेयर करें, जैसे जैसे I can talk about Messi, यार पूरे पूरा वर्ल्ड नोस अबाउट मेसी। आजकल तो everybody has become a big fan of Messi, Argentina final में पहुंच गया। बट स्टिल अगर आप मेसी की स्टोरी सुने, आप जानते हो मेसी फुटबॉल, मेसी ने फुटबॉल खेलना कब शुरू किया? सिंगल डिजिट एज थी, छः सात के साल में फुटबॉल खेलना शुरू कर दिया। इनफैक्ट वो जो स्कूल लेवल की कंपटीशन होती है उसमें ये कहा जाता है कि मेसी ने 500 से भी ज़्यादा गोल मारे थे। अब टैलेंट को देख लिया और जो मेसी की लाइफ लॉन्ग क्लब रही है, right now Messi plays for Paris Saint Germain, right, लेकिन he used to play for FCB, FC Barcelona के लिए खेला करता था बहुत सालों के लिए, ऑलमोस्ट मैं कहूंगा पिछले 20-25 सालों से बार्सिलोना के लिए खेलता था। अब बार्सिलोना ने जब मेसी को पिक किया, Messi was hardly I think 11 years, 10-11 साल की उम्र थी और उन्होंने ग्रूम किया। अब ये चीज हमारे इंडिया में काफी मिसिंग है। कितने क्लब के नाम आप बता सकते हो इंडिया के football, right? You can talk about Mohun Bagan, East Bengal, Salgaocar, कुछ क्लब से केरला से एटसेट्रा। लेकिन इसके अलावा जो क्लब स्ट्रक्चर है हमारा, इसको प्रोत्साहन नहीं मिला हुआ है, right? Under developed club structure है। वही अगर मैं आपको बात करूं क्रिकेट के बारे में, इनफैक्ट मैं कुछ दिनों पहले खबर पढ़ रहा था राजस्थान रॉयल्स के बारे में। राजस्थान रॉयल्स जो आईपीएल आईपीएल का एक क्लब है, एक फ्रेंचाइज है, उन्होंने अपेरेंटली 12 साल के बच्चे को अपने अपने क्लब में लिया, यानी कि Royal Challengers, they are going to groom him करके। तो मुझे काफी अच्छी खबर लगी वो कि club culture has actually matured in cricket rather than football. अब वो तो है ही क्रिकेट का एक अलग ही यार वो स्टेटस बन चुका है इंडिया में, वो छोड़ दीजिए, बट इंडिया में ये एक बहुत बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। इसके अलावा सोसाइटल एपथी ही है towards sports in general in general. अब क्रिकेट एक्सेप्शन है क्योंकि <laughs> क्रिकेट में पैसा है, फ्यूचर है, इसलिए लोग भेजते हैं बच्चों को बहुत ज्यादा क्रिकेट ट्रेनिंग के लिए, लेकिन स्पोर्ट्स के प्रति एक बहुत बड़ी एपथी है। क्या कहेंगे कि बच्चे को बोलेंगे यार पढ़ ले, पढ़ ले भाई, तू पास हो जाएगा, डॉक्टर इंजीनियर बन ले, खेल के क्या करेगा, खेल के किसी को क्या ही मिला है। इस तरह का एटीट्यूड है हमारी सोसाइटी में, और इसीलिए इन जनरल फुटबॉल ही नहीं दूसरे स्पोर्ट्स भी काफी ज्यादा नेग्लेक्टेड है हमारे देश में। तो ये इश्यूज है, और मैं कहूंगा जब तक ये इश्यूज रिजॉल्व नहीं होंगे हमारे देश में, तब तक will we play good good enough to reach World Cup 2026। I hope कि थोड़ा सा जस्टिफिकेशन आपको मिल गया होगा मेरी नकारात्मक रवैये का, जिस प्रकार से मैंने शुरू किया था क्वालिफाई करेंगे या नहीं, तो मैंने कहा था मे बी, अगर बहुत ही एंथुजियास्टिक होता मैं कहूँगा यार यस हम लोग क्वालिफाई कर लेंगे, अगर हमारी परफॉर्मेंस बहुत ही बढ़िया होती, अगर इतने सारे इश्यूज ना होते। बट अभी भी हमारे पास समय है, आशा करती हैं कि चीज़ें रिजॉल्व हो and we do qualify for World Cup 2026। But but एक शॉर्टकट भी है, एक शॉर्टकट भी है। अब शॉर्टकट क्या होगा? सबसे बेस्ट होगा कि होस्ट बन जाओ यार, <laughs> मतलब पैसा डालो और होस्ट करने की राइट्स आप विन कर लो, सबसे अच्छी चीज होगी। लेकिन यहाँ पे फिर से पैसा बहुत पंप इन करना पड़ता है, जैसे कतर ने किया। अब कतर ने, अब कतर के ऊपर तो एलिगेशन भी लगी कि फीफा को उन्होंने ब्राइब किया etcetera. Leave all that thing, हमारा डिस्कशन का डोमेन वो है नहीं। लेकिन मैं ये कहना चाहता हूँ कि इंडिया कैसे क्वालिफाई कर सकते हैं, 2026 तो चला गया, बट आगे वाले वर्ल्ड कप की बात कर रहा हूं मैं। तो hosting is one of the thing, आपको ध्यान रखना है, जो भी होस्ट कंट्री होता है उसे ऑटोमेटिक क्वालिफिकेशन मिलती है। Please remember this, automatic qualification for the FIFA World Cup for the host country. इसीलिए कतर क्वालिफाई कर गया। अब अगला जो वर्ल्ड कप होने वाला है वो होने वाला है अमेरिका में, नदर्न अमेरिका में। कनाडा, यूएसए और मेक्सिको तीनों ने भी ऑटोमेटिकली क्वालिफाई कर दिया। तीनों होस्ट है तो तीनों को ऑटोमेटिक क्वालिफिकेशन मिल चुकी है। तो ये एक शॉर्टकट जरूर हो सकता है कि आप होस्ट कर लीजिएगा। लेकिन अगेन कतर की जो आपने प्रॉब्लम्स देखी होगी रिसेंटली ही, I was reading that कि फिनाले होने वाला है, फिनाले खत्म जब हो जाएगा तो कतर ने जो बिलियंस ऑफ डॉलर्स पैसा डाला है, क्या वो इंफ्रास्ट्रक्चर काम को आएगा? बहुत सारे स्टेडियम्स एम्प्टी रहेंगे। Qatar football I would say is in a better condition than Indian football, but still बहुत सारा पैसा पंप इन कर चुके हैं, that infrastructure would rather be lying lying just like that, right. वो एक इशू होती है। तो कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस करेंगे तो थोड़ा सा प्रॉब्लम जरूर हो सकती है। तो hosting is another another shortcut. <laughs> लेकिन मैं अपनी डिस्कशन एंड करना चाहूंगा एक बहुत ही पॉजिटिव नोट से, क्योंकि देखिए इंडिया में फुटबॉल का क्रेज जरूर है। इनफैक्ट आए दिन हम लोग खबर पढ़ सकते हैं कि इंडियन फैंस ने लड़ाई कर ली। मैं रिसेंटली पढ़ रहा था कि कहीं पे केरला में लड़ाई हुई बिटवीन ब्राजीलियन केरला फैंस, मतलब केरला के लोग हैं, ब्राजील के फैन है और अर्जेंटीना के फैन है, फिर ब्राजील के फैन है, जर्मनी के फैन है, उन दोनों के बीच में लड़ाई हो गई, right. India does have that football craze. Every year जब भी फुटबॉल होता है तो नए नए फैंस जाग उठते हैं, ये तो है। इसका मतलब क्या है कि इंडिया अगर फुटबॉल में जाएगा, अपनी डेमोग्राफी की वजह से, अपनी इकोनॉमी की वजह से, अपने औहदे की वजह से, ना सिर्फ देश तो आगे बढ़ेगा, देश का स्पोर्ट आगे बढ़ेगा, लेकिन पूरे विश्व को इससे मदद मिल सकती है। क्यों? क्योंकि इंडिया का इतना बड़ा मार्केट शेयर है यार, 130 140 करोड़ की हमारी पॉपुलेशन है, और अगर फुटबॉल में हम लोग क्वालिफाई कर गए, 2026 ही नहीं 2030 हो 34 जब भी क्वालिफाई करेंगे तो बहुत बड़ा market share specially in terms of viewership बहुत ज्यादा मिल सकती है इसके लिए। इसके अलावा अब इंडिया की इकोनॉमी देख लीजिए, इंडिया के कॉर्पोरेट जायंट्स देख लीजिए, अलग अलग स्पोर्ट्स में वो लोग जरूर जा रहे हैं, राइट। इनफैक्ट रिसेंटली हम लोगों ने ये भी न्यूज़ पढ़ी थी कि Indian corporate giant is going to buy probably English Premier League club, right, EPL की club, if not wrong Arsenal खरीदने वाले, राइट। तो इस तरह की चीज भी है। तो corporate giants are also splurging, यानी कि मैं कहूंगा इंडिया में व्यूअरशिप की कमी नहीं है, इंडिया में पैसों की कमी नहीं है। अगर हम लोग इस स्पोर्ट को प्रमोट करेंगे और आने वाले चार सालों में अगर एशिया में हम लोग टॉप एट में अगर एंटर कर सकते हैं तो हम लोग 2026 के वर्ल्ड कप को क्वालिफाई जरूर कर सकते हैं। और अगर हम लोग क्वालिफाई कर लेंगे, अगर हम लोग क्वालिफाई कर लेंगे पूरे देश के लिए it would be a matter of pride of course. हमारे यूथ के लिए जिन्हें एक इंस्पिरेशन मिलेगी कि हम लोग फुटबॉल में एंटर कर सकते हैं, फुटबॉल के प्रति फुटबॉल के प्रति इंटरेस्ट बढ़ेगा, फुटबॉल फुटबॉल के प्रति कल्चर बढ़ेगा, इन्वेस्टमेंट बढ़ेगी, बहुत सारी चीजें होंगी हमारे देश के लिए, हमारे यूथ के लिए, Indian football के लिए, ना सिर्फ Indian football के लिए, मैं कहूंगा पूरे विश्व के फुटबॉल के लिए ये एक बहुत बड़ी अचीवमेंट रहेगी, बहुत बड़ी एक ग्रोथ प्रोस्पेक्ट भी रहेगा। तो let us hope for the best. आशा करते हैं कि हमारी परफॉर्मेंस बेटर हो आने वाले चार सालों में, और let us hope कि India does qualify for 2026। लेकिन ये एक बहुत ही अपहिल टास्क रहेगा क्योंकि हमसे बेटर रैंक टीम्स है जिनके साथ लड़ना पड़ेगा, जिनके साथ हमारी मैचेस होंगी, जीतना पड़ेगा। टॉप एट में अगर हम लोग एंटर कर गए Of course we can qualify, again it depends on qualifiers, अलग अलग ग्रुप पहले विन करना पड़ेगा, राउंड्स विन करने पड़ेगा तो हम लोग पहुंच सकते हैं। इसके ऊपर हमारी नजर रहेगी। Let's wait and watch, right. I hope कि जिस सवाल से हम लोगों ने शुरू किया था उसके प्रति आपको काफी अच्छी इंफॉर्मेशन मिल चुकी है। अगर जो एसे मैंने आपको बताया था उस एसे को भी आप अटेम्प्ट कर सकते हो। अगर इस पे कोई भी अपडेट आएगी तो will discuss that again on StudyIQ, right. जाने से पहले आप सभी के लिए छोटा सा संदेश है। आप जानते हैं कि UPSC सिविल सर्विसेज prelims के लिए हमारा प्रोग्राम है SIP plus. It's a revision program, 90 days में आपकी रिवीजन करा दी जाएगी। इसके अलावा हमारा बैच 10 भी स्टार्ट हो रहा है। नए साल के साथ नई शुरुआत आप कर सकते हो for UPSC civil services preparation batch 10 के साथ। ध्यान रखना इसको। For more details just go to our website studyiq dot com. आप हमारा ऐप भी डाउनलोड कर सकते हो। किसी भी कोर्स पे आपको मैक्सिमम डिस्काउंट चाहिए तो do use the code Rahul live on our platform, right? With that note, let me bid adieu. Thank you for watching this particular video, and you know you can follow me on this particular ID at the rate Rahul Sai 222. Thank you very much. Jai Hind.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।